Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhaypatil, back with video. और आज फिर से हम वही बात करेंगे क्योंकि ये जो टॉपिक है ये हमें एवरी डे मार्केट में एवरी, अ, बोल सकते हो इतने सिनेरियोज क्रिएट हो रहे हैं, फिर भी लोग लॉसेस कर रहे हैं। और अभी हाई टाइम है एटलीस्ट मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे व्यूअर्स को कि मैं उन्हें ये स्ट्रैटेजी सिखा दूँ और फिर से वो इसमें ट्रैप ना हो। ये मैं, अ, जो है ट्राई करूँगा, अ, वीडियोस लाते रहूँगा जिससे जो है उन्हें जब भी ऐसा सिनेरियो क्रिएट हो वो वहाँ से बचे और उस पर डबल प्रॉफिट करें। देखो मैं अभी, अ, मेरे trading एक्सपीरियंस से जो मैं 2019 से कर रहा हूँ, अभी ये फोर्थ ईयर चल रहा है, मैं आपको हर मार्केट फेज बताता हूँ कि क्या हुआ, ठीक है। ट्राई करूँगा शॉर्ट में करूँ लेकिन आपको समझाऊंगा। 2019, ठीक है, 2019 की बात करें, 19 और 20 की बात करते हैं, ठीक है, 19 टू 20, ठीक है, ये 20 है बिफोर कोविड वाला, ठीक है, मार्च तक का। अब इस फेज में क्या था कि मार्केट में, अ, पार्टिसिपेंट्स थे लेकिन इतने ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स नहीं थे। मैं आपको स्टैट्स भी बताता हूँ कि 2020 आफ्टर कोविड, क्योंकि क्या हुआ कोविड के बाद जब लॉकडाउन हुआ लोग घर में बैठे और घर में बैठने के बाद, अ, कुछ मूवीज़ आई, स्कैम 1992 हो गया, बिग बुल हो गया, और ऐसे मूवीज़ आए, अ, जिससे लोग बहुत इंस्पायर्ड हो गए trading के लिए। उसके बाद ये हुआ कि लोगों के, अ, लोगों को चाहिए था एक सोर्स ऑफ इनकम। अब वो सोर्स ऑफ इनकम क्या था कि एक ही stock market एक ऐसी चीज़ थी जो आपको इनकम दे सकती थी, क्योंकि आपको तब इंटरनेट और बस एक मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप चाहिए था ट्रेड करने के लिए, उससे आप पैसे कमा सकते थे। तो ये लोगों को काफ़ी अट्रैक्ट किया, ये फील्ड लोगों को काफ़ी अट्रैक्ट किया, इससे लोग मार्केट में आने लगे। तो 2020 से 2022 में इतने लाखों में अकाउंट्स बने हैं, करोड़ों में अकाउंट्स बने हैं, जो कि लास्ट 5 6 7 इयर्स में नहीं बने, उतने इस 2 इयर्स में बने। 2020 का मिड से 2021 और 22, 22 अभी, अ, जुलाई चले तो ये 2 साल में बने। उसके पहले मार्केट फॉलो करता था, आप बोल सकते हो जो पैटर्न्स हो गए और जो चार्ट्स हो गए, थोड़ा पिक्चर परफेक्ट मार्केट चलता था, सपोर्ट हो गया उसको फॉलो किया, और, अ, मान लो हेड एंड शोल्डर्स, अ, हो गया, इसे फॉलो किया और चीज़ें को फॉलो करता था। लेकिन और तब इतना नॉलेज इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं था। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मार्केट चलता है ह्यूमन साइकोलॉजी से, ठीक है, ह्यूमन साइकोलॉजी से। मान लो यहाँ पे लोग हैं, ये सपोर्ट है और यहाँ पे लोग बाय कर रहे हैं, ठीक है, तो अगर बाय ज़्यादा लोग कर रहे हैं तो मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है, ठीक है, एग्रीड।
लेकिन अब क्या हो गया है, सब लोगों ने जो चार्ट्स है, पैटर्न्स है, एवरीथिंग लर्न किया, क्योंकि आप लोग लर्निंग पे फोकस कर रहे हैं तो लोगों को सब पैतरे जो है लोगों ने सीख लिए, प्रैक्टिस कर लिए, जिसकी वजह से अब क्या हो रहा है पता है क्या, कि मार्केट को अब देखो, मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूँ, buyers is equal to sellers. Market में बायर्स एंड सेलर्स का इक्वल पार्टिसिपेंट्स चाहिए। अगर बायर के, अगर सेलर के पास, सेलर के पास फोर एप्पल्स है, ठीक है, फोर एप्पल है, ठीक है, मान लो चार एप्पल्स है, ठीक है, और उसको एक बायर चाहिए, ठीक है, तो वो फोर एप्पल्स ही बेच सकता है और बायर फोर एप्पल ही खरीद सकता है, ठीक है। वो अगर सेलर के पास चार एप्पल है तो बायर भी चार एप्पल खरीद सकता है, अगर सेलर के पास आठ है तो बायर के आठ ही खरीद सकता है। ऐसा नहीं हो सकता कि बायर के पास एट एप्पल्स है और बायर ने फिफ्टीन खरीद लिए। तो that means market एक जीरो सम गेम है, बायर सेलर्स इक्वल है। तो अब क्या होता है कि अब, अब आपको मैं समझाता हूँ कि क्या हो रहा है। अब ये सपोर्ट है और यहाँ पे सब लोगों को पता है, 95% लोगों को पता है कि ये जो है मार्केट यहाँ से बाहर निकला, ये रेजिस्टेंस के बाहर, that means it's a breakout, ठीक है, it's a breakout. तो ऑब्वियस सी बात है हर कोई यहाँ पे बाय करेगा, हर कोई यहाँ पे बाय करेगा। तो अब मुझे बताओ, तो फिर हर कोई बाय करेगा तो यहाँ पे बायर किससे खरीदेगा? सेलर उसके लिए बचेगा ही नहीं, सेलर बचेगा नहीं। तो क्या होगा, बिग प्लेयर्स क्या करते हैं इसमें, बड़े इंस्टीट्यूशन क्या करते हैं कि उनकी हैवी क्वांटिटीज़, ठीक है, उनकी क्वांटिटीज़ उनको स्क्वायर ऑफ करनी रहती है, उनको सेल आउट करनी रहती है, उसके लिए वो सेलर हो गए, उनके उनको बायर्स चाहिए होते हैं। तो उनको बायर्स कहाँ पे मिलेंगे, वो जानबूझकर एक ब्रेकआउट क्रिएट करते हैं। वो क्या करते हैं, उनकी क्वांटिटी स्क्वायर ऑफ करने के लिए एक ब्रेकआउट क्रिएट करते हैं जहाँ पे बहुत सारे बायर्स जब आने लगे, ठीक है, तो बड़ा प्लेयर क्या करता है, जो उसके जितनी सारी क्वांटिटी है, तो ये जो रिटेलर्स है 95% ये जो रिटेलर्स है, ये बड़ा प्लेयर क्या करता है, अपनी क्वांटिटी यहाँ पे सेल कर देता है, क्योंकि उसको इतनी देर से सेलर ही नहीं मिल रही, तो उसको इतनी क्वांटिटी अनलोड करना है, उसको प्रॉफिट्स बुक करना है, मोमेंटम बहुत पहले से हो चुका है। अगर मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट दे रहा है तो मार्केट सपोर्ट से ऑलरेडी यहाँ पे कैरी हो चुका है, तो ये क्या करता है, इसको प्रॉफिट बुक करना होता है, इसलिए ये क्या करता है, ये अपना एक ब्रेकआउट क्रिएट करता है जहाँ पे फिर 95% रिटेलर्स आ जाते हैं और ये क्वांटिटी खरीद लेते हैं। जैसे ही क्वांटिटी खरीद लेते हैं और इसकी क्वांटिटी ख़त्म हो जाती है, मार्केट गिरना स्टार्ट हो जाता है और उसके ऐसे बायर्स का लॉस होता है और बिग प्लेयर अपना प्रॉफिट चलाता है और रिटेलर लॉस करता है। इसलिए trading में 95% जो लोग हैं लॉस करते हैं। तो that is what trap trading is, that is what trap psychology is. तो अभी क्या हो रहा है, जैसे कि अभी मैं आपको रोज़ बता सकता हूँ, रोज़ एग्जांपल्स बता सकता हूँ ये कैसे वर्क करता है। देखो आज का मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन, फ्राइडे का मार्केट कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन। अब हमने क्या सीखा है, पैटर्न क्या होता है, यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, कंसोलिडेशन किया, बायर्स वीक हो गए, अब ब्रेकआउट आया, आप यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ, कैंडल क्लोज हुई, आप यहाँ पे एंटर करो, सवा टू फिफ्टीन हुए हैं, आफ्टरनून सेशन में बिग ब्रेकआउट्स होते हैं, आप यहाँ पे एंटर किए, एंटर किया, कैंडल क्लोज हुआ, एंटर किया, आप एंटर करते से ही मार्केट रिवर्स खत्म, आपका स्टॉप लॉस हिट, आपका लॉस। आप पूरा दिन मार्केट को देखते रहे, वेट किया एंटर करने का, और एंटर करते से क्या तुरंत आपका लॉस, पूरा आपका जो प्रॉफिट है चला गया और जो भी आपका कॉन्फिडेंस है वो चला गया। लेकिन जो स्मार्ट प्लेयर्स है उन्हें पता है कि मार्केट जो है, देखो अब मैं आपको एक स्मार्ट प्लेयर्स को ये पता है मार्केट कहाँ से ट्रैवल कर रहा है, ये टॉप को पकड़ के ये बॉटम तक लेकर जाओ, 300 पॉइंट्स माइनस 0.83% मार्केट टॉप से फॉल हुआ है। यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, देखो मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल मैंने बनाई है three five thousand three hundred, resistance पे लोग शॉर्ट करके यहाँ पे प्रॉफिट किए। वो लोग क्या करते, जो बड़े प्लेयर्स है, जो होशियार प्लेयर्स है, जो रिटेलर्स भी है लेकिन होशियार रिटेलर्स है, एक्सपीरियंस रिटेलर्स है, वो ब्रेकआउट पे एग्जिट करते हैं, ब्रेकआउट पे अपना प्रॉफिट बुक करते हैं। तो ये अभी मार्केट का डायनामिक्स चेंज हो चुका है, अभी आपको आपकी trading स्ट्रैटेजी बदलनी पड़ेगी। अभी आपको रेजिस्टेंस पे सेल करके सपोर्ट पे बाय करके ब्रेकआउट पे एग्जिट करना है, ये अभी स्ट्रैटेजी होगी। हाँ, ब्रेकआउट वर्क करेगा, ब्रेकआउट्स होंगे, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी 20% है और वो इतने बड़े ब्रेकआउट्स होंगे कि आपको तब एंट्री भी नहीं मिलेगी। मैं आपको हर दिन यहाँ पे चार्ट पर लेकर जा सकता हूँ और कोई भी कौन सा भी दिन आप रैंडमली बोल दो, मैं लाइव आ जाऊँगा और आपको उस दिन का ट्रैप क्रिएट, देखो यहाँ पे, ठीक है, ये स्विंग है, ये स्विंग है। अब क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेकआउट क्रिएट हुआ, ये ब्रेकआउट क्रिएट हुआ, आपने क्या देखा, ये ब्रेकआउट हो गया, रेजिस्टेंस ब्रेक किया, तुरंत आपने क्लोजिंग आ गई, तुरंत आपने एंटर किया, एंटर किया, एंटर करते से धड़ाल लॉस, स्टॉप लॉस हिट, अगली ही कैंडल में स्टॉप लॉस हिट, तो भी यहाँ इसी कैंडल में आपका स्टॉप लॉस हिट, यहाँ से एंट्री पॉइंट से कितना पॉइंट मार्केट गिरा, 250 पॉइंट। यही अगर आप शॉर्ट करते मार्केट को, ये 250 पॉइंट का प्रॉफिट होता। तो आप बोलते कि बाय कब करना था, बाय यहाँ पे करो, सपोर्ट पे करो बाय, यहाँ पे सपोर्ट लेवल थी, यहाँ बाय करो, यहाँ प्रॉफिट मिल जाता। तो ऐसे आपको बहुत ट्रेड्स मिलेंगे। इस दिन भी मार्केट था, एक्चुअली इस दिन भी ये मैंने रेजिस्टेंस बाद में एडजस्ट किया। अगर मैं इसको नीचे लेता जब उस टाइम मार्केट चल रहा था जहाँ से ये पहला स्विंग आया, ठीक है, पहला स्विंग आया, तो अगर आप यहाँ पे बाय करते, ये ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, स्विंग आया, आपने वेट किया, फिर ब्रेकआउट दिया, यहाँ बाय किया, तुरंत मार्केट फॉल। ये मेरे मैंने टेलीग्राम चैनल पर भी बताया, आप जाकर चेक कर सकते हो। रोज़ मैंने रोज़ मैं ऐसे ट्रैप्स के पिक्चर्स डालता हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगेन क्योंकि ये मैं रोज़ मार्केट को वॉच कर रहा हूँ, फॉलो अप कर रहा हूँ, और इससे मैं आपको रोज़ मैं आपको जो है अवेयर कर रहा हूँ कि आप इस ट्रैप से बचो। देखो यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, कंसोलिडेशन हुआ, यहाँ पे मार्केट नीचे ब्रेकडाउन दिया सपोर्ट के नीचे, और जैसे ही लोग एंटर किए तुरंत ऊपर की तरफ अगेंस्ट। तो ये बार बार होते जा रहे हैं और इसका रीज़न सबसे बड़ा, सबसे बड़ा इसका रीज़न है वो है मार्जिन।
जो पहले आपको मार्जिन मिलता था, लेवरेज, ठीक है, परफेक्ट वर्ड इज लेवरेज, जो आपको पहले लेवरेज मिलता था तो वो रिटेलर फाइट करके इस टाइम मार्केट को गिरा सकता था, क्योंकि वो लेवरेज लेता था four times, ten times, twenty times, तो बिग प्लेयर्स को ये कंपटीशन देते थे उस टाइम। लेकिन लेवरेज हटने की वजह से बड़े प्लेयर्स की मोनोपोली हो चुकी है, तो अभी ट्रैप्स जो है हमें ऑफन देखने मिलेंगे। तो इससे बचने के लिए क्या करो, इससे बचने के लिए buy on resistance, sell on support. ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो मार्केट में, ये तो मैंने एक छोटी सी चीज़ आपको ट्रैप के बारे में बता दी, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो मार्केट में होती रहती है लेकिन एक नॉर्मल ट्रेडर्स के आंखों में वो दिखती नहीं। उसके लिए आपको जो है एक्सपीरियंस चाहिए बहुत टाइम का, जो मैं अपने वीकेंड सेशंस में सिखाता हूँ। और ऐसे चार्ट रीडिंग, चार्ट प्रैक्टिस, कैसे ट्रेड लिया जाए, प्रैक्टिकल नॉलेज, साइकोलॉजी, उस पर हम फोकस करते हैं और एक ट्रेडर को एक, कैसा सक्सेसफुल प्रॉफिटेबल ट्रेडर बने वो सिखाते हैं। आप देख सकते हो एक काफ़ी सर्टिफिकेट्स है जो चैलेंजेस है, sixty days profit profitable, one twenty days profitable, thirty days profitable, ऐसे अलग अलग सर्टिफिकेट्स मैंने जीते। इससे बताता कि मैं खुद एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर हूँ और मैं मेरे स्टूडेंट्स को एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना सिखा सकता हूँ और मेरे स्टूडेंट्स जो मुझसे क्लासेस लिए वो ऑलरेडी प्रॉफिटेबल है। मैं यूट्यूब पे भी पूरा जो है कंटेंट डालता रहता हूँ, डेली कंटेंट डालता रहता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं डिटेल में वन ऑन वन क्लासेस होती है मैं उसमें अच्छे से सिखा सकता हूँ। एक जो बोलते हैं कम्युनिकेशन के बाद वन ऑन वन जो है सिखाने के बाद। तो that's all for today, thank you for watching. मिलते हैं कल न्यू वीडियो के साथ।